हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? एंड जीएसटी पोर्टल पर एक बहुत ही अच्छा और एक बहुत ही बड़ा चेंज हुआ है, उसके बारे में बात करेंगे। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल CA Mitra24 को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करिए। हम ऐसे ही मज़ेदार एंड इंफॉर्मेटिव वीडियोस लाते रहते हैं। तो ये जो चेंज हुआ है वो हुआ है जीएसटी के पेमेंट से रिलेटेड। अभी तक हमें पता है अगर हमें जीएसटी में पेमेंट करना है, चाहे वो कैश लेजर में पैसा ऐड करना हो, पेनाल्टी हो, लेट फीस हो, तो हमारे पास तीन ऑप्शन है। नेट बैंकिंग, या फिर हम बैंक जाके उसको पे कर सकते हैं, नेफ्ट और आरटीजीएस। यहाँ पर प्रॉब्लम क्या आती थी, कई बार बहुत से ऐसे क्लाइंट है भाई उनके पास नेट बैंकिंग नहीं है, अब एज सच कोई स्टाफ भी नहीं है जो बैंक जाके वहां पे जमा करे, और ये सब काफ़ी टाइम कंज्यूमिंग भी होता था कि भाई बैंक में जाओ और जो है टैक्स को पे करो वहां पर। और जब बात हो रही है डिजिटल इंडिया की, तो वहां पर आपको ऑफलाइन जाके जीएसटी पे करना पड़े तो बात कुछ समझ में नहीं आती है, because GST लाया ही इसलिए गया था कि ये डिजिटल इंडिया को कहीं ना कहीं आगे लेके जाएगा, इसलिए सारी चीज़ें ऑनलाइन रखी गई थी। तो इसी यहाँ पर प्रॉब्लम क्या आती थी, अब कोई जीएसटी प्रैक्टिशनर है, चार्टर्ड अकाउंटेंट है, वो पहले अपने अकाउंट में जीएसटी का पैसा मंगा रहा है, टैक्स का पैसा मंगा रहा है और फिर वो पे करता था। तो कहीं ना कहीं उसके लिए भी ये चीज़ नेगेटिव थी कि उसको अपने आईटीआर में उसको शो करना है, बुक्स ऑफ अकाउंट में दिखाना है। तो इस चीज़ को समझा गया और अब जीएसटी पोर्टल पर जीएसटी को पे करने का एक नया मेथड इंट्रोड्यूस कर दिया गया है। आप समझ गए होंगे मैं किसकी बात कर रहा हूं। अब हम जीएसटी को पे कर सकते हैं उन तीन तरीकों से जो बहुत ही कॉमनली यूज होते हैं। पहला हमारा डेबिट कार्ड। आज के टाइम में एटीएम कार्ड तो सभी के पास है, तो आप अपने एटीएम कार्ड का यूज कर सकते हैं जीएसटी के पेमेंट के लिए, पहला। दूसरा, आपके पास अभी पैसे नहीं है या कम है, जीएसटी की ड्यू डेट आ गई, अब क्या करें? अगर आपके पास है क्रेडिट कार्ड, तो अब आप अपना क्रेडिट कार्ड का यूज करके भी जीएसटी का पेमेंट कर सकते हैं। ये एक और अच्छी चीज़ है। कई बार ऐसा होता है कई बार कि हमारे पास क्रेडिट कार्ड में तो पैसे पड़े हुए हैं और हमें पता है कि दो चार छः दस दिन में पैसे हमें वापस मिलने वाले हैं, बट तब तक जीएसटी की ड्यू डेट आ गई, अब क्या करें? तो अब अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड भी है तो आप उसका यूज करके जीएसटी का पेमेंट कर सकते हैं। और तीसरा एंड सबसे इंपॉर्टेंट, और ये जो चेंज हुआ है ये अभी हुआ है 19 जनवरी को, यूपीआई। यूपीआई तो ऐसी चीज है जो मतलब जो है बड़े से बड़े शोरूम से लेकर सब्जी वाले तक भी अब यूपीआई का यूज कर रहे हैं। जिसके पास कुछ भी नहीं होगा यूपीआई तो उसके पास भी होता है।
तो अब आप यूपीआई के थ्रू भी जीएसटी का पेमेंट कर सकते हैं। इनकम टैक्स में ये फैसिलिटी पहले से इंट्रोड्यूस हो चुकी है। हमें पता है जब से इनकम टैक्स का नया पोर्टल आया था, वहां पर हमने देखा था कि भाई जो है वहां पर हम लोग debit card, credit card, UPI, net banking सभी से पे कर सकते हैं। तो उसी तरह अब जीएसटी के पोर्टल पे भी हम लोग debit card, credit card, UPI, net banking, इन सारी चीज़ों से अब हम लोग जीएसटी का पेमेंट कर सकते हैं। तो ये बहुत एक आप कह सकते हो, देखिए इनकम टैक्स तो साल में एक बार पे होता है या फिर एडवांस टैक्स साल में तीन चार बार, लेकिन जीएसटी हर मंथ पे होता है। तो यहाँ पर ये चीज़ ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी। तो ये चेंज आपको कैसा लगा हमें ज़रूर बताइएगा। हालांकि अभी ये जो न्यू मेथड है ये सारी स्टेट्स के लिए नहीं आया है, अभी सिर्फ दस स्टेट्स कवर हो रहे हैं, आसाम, दिल्ली, गोवा, गुजरात, हरियाणा, हिमाचल, केरला, एमपी, महाराष्ट्र एंड उड़ीसा। अभी डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या यूपीआई इन्हीं स्टेट्स और यूटी में एप्लीकेबल है, वहीं पर ऑप्शन मिला है। लेकिन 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 बहुत जल्द जितने भी स्टेट हैं इंडिया के, मतलब ऑल ओवर इंडिया जितने भी स्टेट हैं, सब में ये फैसिलिटी हमें मिल जाएगी। तो ये काफ़ी अच्छा और welcome change है। आपको कैसा लगा ये चेंज तो मुझे ज़रूर बताइए कमेंट सेक्शन में। और ऐसे ही मज़ेदार और इंफॉर्मेटिव वीडियो के लिए हमारे चैनल CA Mitra को, को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले नॉलेजेबल वीडियो में।